आपको इन वारे की जानकारी मिली है और मुझे ऐसा लगता है कि उसके उपर वो कारवाई करेंगे यह हो सकता है कि शायद उनकी जानकारी से पहले अगर गाड़ी महाँ से गायब होती है तो अलग बात है पर इसके वपर अधिकारिक रुप से मैं कुछ बोल नहीं सकता क्योंकि मैं किसी भी जाच एजनसी का अगरती नहीं हूँ मैं तो जो इंफर्मेशन मिलती है उसके आधार पर आपके सामने उसको रखने की कोशिश करता हूँ पर मेरी इंफर्मेशन के अनुसार कल शाम तक यह गाड़ी मुंबई में ही थी अभी तक मोबाइल पॉन नहीं मिले है कहा जारा है कि सिम कार्ड उनके लोकेशन एक दूसरे से 20 मिटर की दूरी पे थे लेकिन मोबाइल पॉन रिकवर नहीं हुए है देखिया अगर यह जिस प्रकार से हत्या नजर आती है और जिस प्लैनिंग के साथ हत्या की गई है जिनको इन्वेस्टिगेशन समझता है ऐसे ही लोग इतने प्लैनिंग के साथ हत्या कर सकते हैं और इसलिए ऐसे लोगों ने जान बुझकर क्योंकि वो जानते थे कि टावर लोकेशन निकाला जाएगा और इसलिए जान बूचकर ये भी हो सकता है कि अलग-अलग टावर लोकेशन पर दो अलग-अलग मोबाइल दिखाए हो लेकिन ये मोबाइल या सिम काड नहीं मिलेंगे ये मुझे पक्का पता है क्योंकि उन लोगों ने उसको पूरे तरीके से ड